वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आपने देखा होगा अभी हाल ही में Chakbandi lekhpal की वैकेंसी आई थी, जिसमें तेरह सौ चौंसठ पद के आसपास वैकेंसी थी। उसके बाद उसमें प्रॉब्लम क्या थी कि ओबीसी और एसटी कास्ट के लिए एक भी सीट नहीं थी। आपने इसको देखा होगा, एक वीडियो में आपको हमने भी कुछ दिखाया था, ये डिटेल आप इसमें देख सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, अब ये वैकेंसी पूरी तरह से रद्द हो चुकी है। अब इसके बारे में नए सिरे से बात की जाएगी, क्योंकि जो ओबीसी और एसटी कास्ट के अभ्यर्थी हैं वो लोग भाजपा के खिलाफ यानी कि बीजेपी सरकार के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा उग्र हो चुके थे। और इन बातों को देखते हुए आप जानते हैं कि चुनाव का आचार संहिता भी एक दो दिन में लागू होने वाला है और इधर चुनाव की तारीख नज़दीक आ रही है और बीच में ओबीसी से पंगा लेना सरकार ने अच्छा नहीं समझा और फिर इस भर्ती प्रक्रिया को पूरी तरह से रद्द कर दिया गया है। अब ऐसा उम्मीद किया जाता है कि चुनाव के बाद में ये प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी। तो चलिए आपको दिखाते हैं दैनिक जागरण में छपी खबर के अनुसार इलाहाबाद संस्करण और ये आज जो डेट है आपकी 10 मार्च 2019 की अनुसार शासन ने Chakbandi lekhpal के तेरह सौ चौंसठ सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से निरस्त करने का निर्णय किया है। इस तेरह सौ चौंसठ पदों में से अनारक्षित श्रेणी यानी कि सामान्य वर्ग यानी जनरल वर्ग के लिए एक हज़ार दो पद व अनुसूचित जाति श्रेणी के तीन सौ बासठ पदों का विज्ञापन निकाला गया था और इस विज्ञापन में अन्य पिछड़ा वर्ग तथा अनुसूचित जनजाति श्रेणी का एक भी पद यानी कि विज्ञापन नहीं दिया गया। इसे देखते हुए शासन ने भर्ती की प्रक्रिया को निरस्त करते हुए प्रकरण की जांच कराए जाने का भी निर्णय लिया है। शासन ने उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन आयोग से इस भर्ती प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से रोकते हुए भर्ती के संबंध में पूर्व में जारी किए गए विज्ञापन के शीघ्र निरस्त्रीकरण की कार्रवाई करने की अपेक्षा भी की है। तो ये जानकारी जो आपने देखा बिल्कुल न्यूज़पेपर में छपी खबर के अनुसार था। आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं अपने विचारों को अवश्य कमेंट करें और आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि इस वीडियो को अपने मित्रों में भी शेयर करें जिससे कि उन्हें मालूम चल सके। लेकिन आप लोगों का एक सवाल है, क्या फ़ीस वापस होगी? क्या फ़ीस वापस होगी? ये बात तो आप लोग जानते होंगे, अगर आप कोई दुकान से सामान खरीदते हैं और वो सामान आपके काम का नहीं होता है या फिर वो सामान में कुछ मतलब प्रॉब्लम होती है तो क्या आपको पैसा रिटर्न मिलता है? उस सामान के बदले आपको दूसरा सामान मिलता है। ऐसा अक्सर कंपनियों की पॉलिसी होती है क्योंकि वहाँ टर्म एंड कंडीशन लिखा होता है। जी बिल्कुल, तो हमारी जो जानकारी हमारे द्वारा प्राप्त की गई है उसके अनुसार ये भर्ती का जो भी लोगों ने पेमेंट किया उसमें पैसा वापस नहीं होगा। उसमें होगा क्या, ये चुनाव के बाद भर्ती फिर से आएगी और फिर से वैकेंसी आपकी उतना आएगी और फिर से फॉर्म पड़ेगा। उसके बाद जिन लोगों ने फॉर्म को फिल किया है और जिन लोगों ने फीस जमा किया है उनको कुछ भी नहीं करना होगा। उनका जो भी पैसा जमा है वो उसी तरह से मतलब यूज में आएगा और उन्हें बिल्कुल कुछ भी नहीं करना होगा। ठीक है ना। तो इस जानकारी में बस इतना ही, फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। थैंक यू. इस वीडियो को शेयर अवश्य करिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा।